हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम। कैसे हो आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो आज डेट है दो दिसंबर और दिन है शनिवार। तो यहाँ पर हमारा पिस रहा है मसाला, तो मसाला पीस के रख दे। तो आज सुबह बनाने वाले हैं same aalu की सब्जी। तो मसाला हमारा पिस चुका है और मसाले में हमने सारे मसाले डाल लिए थे। तो मसाला पीस लिया है और उसके बाद में चलते हैं नहाने के बाद में आप सभी लोगों से मिलते हैं। और हमारे यहाँ का मौसम देख लीजिए, आज सुबह सुबह का इस तरीके से कुछ है। सर्दी तो, तो हमारे यहाँ धूम मचाती हुई आ गई है, बहुत ज़्यादा सर्दी आ गई है क्योंकि जब बारिश हो गई है तो बहुत ही ज़्यादा ठंडी बढ़ गई है। तो यहाँ पर आ गए हैं नहाने के बाद में और same को हमने शाम को ही निपटा के रख लिया था। जब हमारा लच्छा पक रहा था तो उसी समय हमने same को निपटा लिया था। यहाँ पर मम्मी जा रही हैं नहाने, इनका पानी भी गर्म हो गया है। तो यहाँ पर देखिए छत पर से कुछ इस तरीके का अभी खुला हुआ नहीं है। और यहाँ रसोई में हमारी आलू भी हमने कट करके रख लिया है और ये मसाला वही सिलबट्टे का डाल देंगे। सिलबट्टे का पिसा हुआ मसाले का तो कुछ सब्जी में स्वाद ही अलग होता है। तो यहाँ पर देखिए मसाला हमारा, और ये मसाला थोड़ा भूनने में काफ़ी टाइम लगता है। और भूनने के बाद में हमने डाल दिया है दो टमाटर, उसके बाद में ये डाल दिया है same, फिर डालेंगे आलू। और इन सभी चीज़ों को थोड़ी देर इसी तरीके से कलहारेंगे। और बाद में बिल्कुल ज़रा सा पानी डालेंगे, वही जो है कटोरी में हल्का सा डाल के इसी में डाल देंगे, बाकी पानी नहीं डालेंगे। और इसी तरीके से हमारी सब्ज़ी बन कर के रेडी हो जाएगी। देखिए कितनी कलरफुल दिख रही है, बहुत ही अच्छी लग रही है। और यहाँ पर जो है सब्ज़ी हमने बंद कर दिया है और सब्ज़ी हमारी पकेगी। और इधर मौसी जो है हमारे हाथ सेंक रही हैं, नहा करके ये भी आ चुकी हैं और बाबू पीछे बैठे हैं। और साथ में हम लगा लेंगे आटा अपना, तो ये आटा लगा लेंगे तब तक हमारी सब्ज़ी पक जाएगी। और ये आटा जो है सेट भी हो जाता है, थोड़ी देर लगा के रख दो।
तो थोड़ी देर के बाद में सब्ज़ी देखिए हमारी पक चुकी है और इसमें डाल दिया है धनिया पत्ती और थोड़ी देर फिर कलहारा था हमने, उसके बाद में उतार के नीचे रख दिया है। इसको एक कटोरे में निकाल लेंगे और फिर बनाएंगे रोटियां। और बाबू का लंच तैयार कर दिया था। उसके बाद में जो है बाबू को रेडी भी कर दिया था, वो स्कूल चले गए हैं। और मौसी जो है पैसे दे रही थी तो कह रहे हैं हम नहीं लेंगे इनको, क्योंकि स्कूल जा रहे हैं वैसे भी पैसे नहीं लेते हैं किसी से भी, और चले गए हैं स्कूल। उसके बाद में हम आ गए हैं यहाँ पर रोटी सेंक लेंगे। और आज जो है तबीयत हमारी कुछ थोड़ा सा ठीक है, क्योंकि उस दिन सोमवार को जब हमने कार्तिक पूर्णिमा की पूजा किया था तभी अचानक से हमको लगता है वो बारिश की हवाएं चल रही थी तो काफ़ी टाइम लग गया था पूजा करने में, तो वही हमको बुखार आ गया। और तब से जो है दवाइयाँ खा रहे थे लेकिन कुछ आराम मिल जा रहा था, फिर से आ जा रहा था, तो कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन अब जो है पहले से अब आराम है। और पता नहीं क्यों दो तीन वीडियो वीडियो में अब की से व्यूज़ कम आ रहे हैं। आप लोग सपोर्ट बनाए रखिए, क्योंकि अब जैसे किसी की तबीयत भी ख़राब हो गई तो कैसे व्लॉग, लेकिन जो भी हमसे हो सकता है आप लोगों के, वैसे कोशिश हमेशा हमारी यही रहती है आप लोगों के मनपसंद व्लॉग बनाने की ही, लेकिन जैसे कि आप लोग हमेशा आप लोगों के मनपसंद के व्लॉग डालते हैं तो कभी कदार जैसे कोई दिक्कत है हमको तो नहीं आ पाए, तो आप लोग साथ बनाए रखना, क्योंकि हम देखते हैं जब भी आ, कुछ होता है तो आप लोग देखना बंद कर देते हो। तो सभी लोगों को नहीं कहते, हमारे बहुत सारे प्यारे प्यारे दोस्त हैं हैं जो कि बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हैं। वो हम किसी तरीके से व्लॉग कैसे भी डालें लेकिन वो हमेशा जो है कमेंट भी करती हैं और प्यारे प्यारे, तो बहुत अच्छा लगता है। तो ऐसे ही सभी लोग साथ बनाए रखना। फिर जो है नाना को खाना बन गया था और नाना को हमने, मम्मी ने थाली दिया था तो नाना को दे दिया गया है खाना और नाना भी खा चुके थे। फिर यहाँ पर सभी लोग खा रहे हैं और हम भी साथ में खा लेते हैं। फिर उसके बाद में मौसी जाने की तैयारी कर रही हैं तो खा लेते हैं खाना उसके बाद में।
तो खाना खाने के बाद में मौसी यहाँ पर बैठी थी नाना जी के पास और फिर जो है नाना जी कह रहे हैं कि लाओ पैर बिटिया छू लें। मौसी मना कर रही थी कि या तबीयत ठीक नहीं है, आप लेटो, और लेकिन नाना कह रहे हैं कि ऊपर रख दो, हम छू लेंगे। तो फिर छुआ है उन्होंने पैर और उस, उसके बाद में जो है, और हमारे यहाँ जो है बेटियों के पिता जो है मम्मी पापा पैर छूते हैं, तो हमारे भी मम्मी पापा छूते हैं, कहीं कहीं पर नहीं छुए जाते हैं, लेकिन हमारे इधर यूपी में सभी लोग छूते हैं। तो यहाँ पर देखिए नाना कह रहे हैं थोड़ा सा बिटिया दक्षिणा भी ले लो तब जाओ। तो मौसी मना कर रही थी लेकिन ज़बरदस्ती उन्होंने रोका है। तो यहाँ पर जो है मौसी थोड़ी दूर पैदल जाना होता है हमारे यहाँ से रोड तक, तो पैदल जाएंगी मम्मी भी और अंकित भी, साथ में सभी लोग चले जाएंगे। फिर मौसी चली गई थी, उसके बाद में हमने कपड़े धुले थे, बर्तन धुले थे और फिर आ गए हैं यहाँ पर छत पे। तो काफ़ी टाइम लग गया था कपड़े धुलने में, उसके बाद में ले आए हैं तो डाल देंगे। और ये कपड़े तो एक दिन में तो सूखने वाले नहीं होते हैं क्योंकि धूप ही बिल्कुल नहीं निकलती है। और यहाँ छत पर देखिए बारिश में हर जगह वही बोरियाँ पल्ली जो है जो हमने इस छप्पर पे रखा था वही डाली गई हैं, क्योंकि ये फटी पुराने डाल दो तो इनसे मिट्टी कटती नहीं है। और जो है इधर साइड की जहाँ पर कपड़े फैला रहे हैं इधर जो है हमारी मुड़ेर नीचे गिर भी रही थी थोड़ी थोड़ी, और डाल दो ये पन्नी वगैरह डाल दो ये तो फिर वो कटती नहीं है। तो इसी वजह से ये सारी चीज़ें डाल दी जाती हैं। और सोच रहे थे बारिश सब नहीं होगी तो इसी वजह से हटा दिया था, लेकिन फिर से आ गई और ज़रा सी ही बारिश में ये मिट्टी कटने लगती है। तो कपड़े डाल दिए थे, उसके बाद में आ गए थे नीचे। और फिर हम हमने जो है बहुत सारे काम थे जो कि नाना के थे, उनको बाहर जाना आना बहुत सारे थे, तो फिर हमने कोई वीडियो नहीं शूट किया था क्योंकि तबीयत ख़राब थी तो ज़्यादा वीडियो नहीं शूट कर पा रहे थे, तो काम का डूढ़ा लग गया था। यहाँ पर है शाम का टाइम, तो ये आ गए थे बाज़ार यानी कि ड्यूटी से, और वहीं से सामान भी ले आए हैं बाज़ार से। तो यहाँ पर सारी सब्जियाँ हम निकाल के रख लेते हैं। और ये बाबू क्या कर रहे हैं, टमाटर को मुंह में लगा करके रख रहे हैं। ये सोच रहे हैं खाया जाता तो वही हमको हंसी आ रही थी कि ये क्या कर रहे हो, हमने देखा ही नहीं, ये टमाटर खा के देख रख रहे थे। तो इन्होंने कहा टमाटर खा रहे हो क्या बाबू, तब हमने भी देखा।
तो यहाँ पर चल दिए हैं, ये देखिए क्या दिखाने आए हैं, दिखा करके हट गए। उसके बाद में दोस्तों सारी सब्जियाँ निकाल के हमने रख दिया था और फिर आ गए हैं यहाँ पर। खाना भी हमने बना लिया था और खाना सभी लोगों ने आज खा भी लिया है। तब जो है पुताई करने जा रहे हैं और पुताई कर लेते हैं उसके बाद में। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, आशा करती हूँ आप सभी दोस्तों को बहुत पसंद आया होगा और आप लोग साथ बनाए रखना। आप लोग समझ सकते हैं जब कोई दिक्कत होती है तो काम करने का बिल्कुल मन नहीं करेगा और हम जो है बिल्कुल रेस्ट नहीं करते हैं। इसी वजह से जो भी कुछ कर रहे थे तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर कर रहे थे, तो यही है। और अब जो है हमेशा हाँ आप लोगों के मनपसंद व्लॉग लाने की कोशिश रहती है हमारी। तो यहाँ पर पुताई कर लेते हैं और, और आजकल जो है सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है सर्दियों से बचाना, क्योंकि घर में बच्चे जब खुद बीमार हो जाओ तो बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। और आज जो है दिन में वॉइस ओवर कर रहे हैं तो बाबू जो है यहीं पर हैं, तो बहुत ज़्यादा परेशान किए हुए हैं। तो पुताई हमारी हो जाती है और जो है तबीयत थोड़ा सा ठीक हो तो फिर जो है अपनी पूरी रसोई हमारी पुताई करने वाली आ गई है ऊपर से। लेकिन तबीयत की वजह से क्योंकि बहुत ज़्यादा ऊपर से पुताई करने में मेहनत लगती है, तो फिर सोच रहे हैं जब थोड़ा अंदर से तबीयत जो है हमारी बिल्कुल अच्छे से हम ठीक हो जाएंगे तभी पुताई करेंगे, नहीं तो थकावट आ जाएगी तो फिर से भी बुखार आ सकता है। इसी वजह से नहीं कर रहे हैं। बस डेली वाले जो है हमारे खाना और चौका बर्तन रहता है तो वही आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, आशा करती हूँ आप सभी दोस्तों को बहुत पसंद आया होगा। और वीडियो ज़रा सा भी पसंद आ गया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। और जो भी जिन्होंने अभी तक नहीं किया है और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे न्यू आए हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट भी कर लें। तो और मौसी जब आई थी तो बहुत अच्छा लग रहा था, उन्होंने सुबह फ़ोन किया था कि हम आ रहे हैं। और जब पहले तो उसी दिन शाम को जा रही थी, लेकिन हमने कहा छोटा दिन होता है, अब कितनी देर रुकोगी मौसी, रुक जाओ। फिर बहुत कहा था हमने, तभी एक रात रुक गई थी। और फिर जब गई थी तो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है जब कोई आता है और जब कोई घर से जाता है तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मन नहीं करता है। लेकिन मौसी को भी मजबूरी ही थी, नहीं तो दो तीन दिन रुक जाती, क्योंकि मौसा जी की भी तबीयत ख़राब रहती है, तो इसी वजह से फिर वो नहीं रुकी थी, चली गई थी। तो यहाँ पर पुताई हमारी हो चुकी है और इस पत्थर को हमने पुताई करके भी डाल दिया है उसी में, जैसे सबको जो कोई सिंगल चीज़ बनाते हैं तो फिर इधर जो है आँच हल्की सी निकलती है, इसी वजह से जो है हम इधर ये पत्थर लगा देते हैं। तो पुताई भी हमारी होने वाली है। और, पुताई कर लेते हैं और इसी के साथ वीडियो करते हैं समाप्त। तो जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर लें और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे न्यू आए हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए हमेशा और सर्दियों से बचते रहिए क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा आ गई है। क्योंकि हमारे यहाँ सर्दी बहुत ज़्यादा आ गई है। आप लोगों के यहाँ आई है या अभी नहीं आई है, लेकिन हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा गाँव में सर्दी और कोहरा भी आ गया है। और आप लोगों के यहाँ आई है या नहीं आई है तो कमेंट करके ये भी बता देना। और कुछ बहनें हमारी कह रही थी अभी नहीं हमारे इधर आई है और लेकिन हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा आ गई है। तो दीजिए दोस्तों इजाज़त, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से व्लॉग के साथ। नमस्कार दोस्तों।